प्रिय विद्यार्थियों, नवांकुर के डिजी लेसन में आप सभी का स्वागत है। मैं लक्ष्मण सिंह रघुवंशी आज लेकर आया हूँ कक्षा चार विषय पर्यावरण का पहला टॉपिक, चलो चलें स्कूल। आप सभी जानते हैं कि भारत का मानसून अलग अलग प्रकार का है। <clears throat> किसी राज्य में अधिक वर्षा होती है तो किसी राज्य में कम। बच्चे स्कूल किस किस माध्यम से जाते हैं, इस टॉपिक में हम इसी बात पर चर्चा करेंगे। जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे हैं कि यह एक दृश्य जो असम राज्य का है, यहाँ पर बांस से बना एक पुल है। असम में भारी मात्रा में बारिश होती है, इसलिए यहाँ पर बांस के पुल बनाए जाते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि बांस का ही उपयोग क्यों किया जाता है, तो आपको बता दें कि बांस ही एक ऐसी लकड़ी है जो पानी में सड़ती नहीं है, इसलिए हम इस बांस का उपयोग करते हैं। अब आप देख रहे हैं यह लद्दाख का दृश्य है। लद्दाख के बारे में आप तो सभी जानते ही होंगे, यहाँ पर ढेर सारी बर्फ़ जमा रहती है और इस बर्फ़ के पिघलने से ढेर सारा पानी निकलता है, जिससे नदियों में पानी आ जाता है और नदियाँ वर्ष भर भरी रहती हैं। तो यहाँ पर ट्राली का उपयोग किया जाता है। ये ट्रॉली किस प्रकार कार्य करती है, इसका उदाहरण हम एक कुएं के माध्यम से करते हैं। यह चित्र दिखा रहे हैं, इन चित्रों में क्या अंतर है बता सकते हो? दोनों में से किस तरह से खींचना आसान होगा, पुली घिरनी के साथ या बिना पुली के? एक बच्चा बिना घिरनी के ही कुएं से पानी निकाल रहा है और एक घिरनी के माध्यम से पानी निकाल रहा है। स्वाभाविक है कि घिरनी वाले बच्चे को ताकत का कम प्रयोग करना पड़ेगा और पानी आसानी से निकाल लेगा। सीमेंट से बना पुल, जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे शहरों में भी ऐसे पुल दिखाई देते हैं। हमें भी कई बार कई जगह पानी पार करना पड़ता है, तब हम इसी पुल से जाते हैं। ये सीमेंट, ईंटों और लोहे के सरियों से बने होते हैं। देखो, पुल पर चढ़ने उतरने के लिए सीढ़ियाँ भी हैं, कहीं-कहीं यह सीढ़ियाँ नहीं भी होती हैं। आगे देखते हैं कि ये तो केरल का दृश्य है।
अब आप देख रहे हैं कि छोटे छोटे बच्चे एक नाव में बैठकर स्कूल जा रहे हैं। यह केरल का मनोहारी दृश्य है। अब हम पता करते हैं कि ये बल्लम क्या है। आपने महाभारत काल में युद्ध तो देखे होंगे, तब इन बल्लमों का प्रयोग किया जाता था, लेकिन यह बल्लम वो नहीं है। यह तो एक छोटी सी नाव है जो लकड़ी की बनी होती है और इसी पर बैठकर नन्हे मुन्ने बच्चे स्कूल जाया करते हैं। अरे ये क्या? ये तो ऊँट गाड़ी है। ये तो बड़ी मज़ेदार गाड़ी है। जी हाँ, यह राजस्थान की ऊँट गाड़ी है। यह राजस्थान राज्य में चलती है, <clears throat> जहाँ पर रेत ही रेत नज़र आती है। दिन में तो रेत खूब तपती है और रात में वह ठंडी हो जाती है। अब आप सोच रहे होंगे कि राजस्थान में ही ऊँट गाड़ी का उपयोग क्यों किया जाता है? तो बच्चों, ऊँट के <clears throat> पैर गद्देदार होते हैं जो रेत में नहीं गड़ते। इस कारण ऊँट को रेत में चलने में आसानी होती है और ऊँट को रेगिस्तान का जहाज़ कहते हैं। <clears throat> आपको एक बात बता दें कि ऊँट एक बार में तीस दिनों का पानी पी लेता है और फिर तीस दिनों तक इसे पानी पीने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब आप जब अपने मम्मी पापा के साथ राजस्थान जाओ तो ऊँट गाड़ी की सवारी का आनंद ज़रूर उठाना। ठीक है बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। ये है मैदानी इलाका। यहाँ पर बैलगाड़ी चलती है। यहाँ के गांव में आते जाते देखा होगा जहाँ पर बैलगाड़ी का उपयोग किया जाता है। बच्चे इन्हीं बैलगाड़ी में बैठकर स्कूल जाते हैं। अगर बारिश या तेज़ धूप हो तो हम अपनी छतरियाँ खोल लेते हैं। क्या आपने कभी बैलगाड़ी की सवारी की है? मैंने तो की है। जब हम छोटे थे तो मामा जी के यहाँ बैलगाड़ी की सवारी का आनंद उठाते थे। और अब जब आप कभी अपने मामा जी के यहाँ जाएं तो वहाँ पर बैलगाड़ी की सवारी ज़रूर करें, इसमें बहुत मज़ा आता है। साइकिल की सवारी। अब हम लंबे रास्तों पर साइकिल चलाकर स्कूल जाते हैं। पहले तो स्कूल दूर होने के कारण कई लड़कियां स्कूल जा ही नहीं पाती थीं, पर अब सात आठ लड़कियों की टोली मुश्किल रास्तों को भी पार कर स्कूल पहुंच जाती है। आपने कभी साइकिल चलाई है? आजकल तो बच्चे बचपन में ही साइकिल चलाना सीख जाते हैं। ठीक है, अरे, यह क्या है? यह कौन सी गाड़ी है? बच्चों, इस गाड़ी का नाम है जुगाड़ और यह गुजरात प्रदेश में दिखाई देती है। यह गाड़ी फट-फट करती हुई चलती है। है ना शानदार गाड़ी? आगे से देखो तो यह मोटर बाइक की तरह दिखाई देती है, पर पीछे से लकड़ी के फट्टों से बनी होती है। यह गाड़ी पुराने बचे हुए सामान के इस्तेमाल से बनाई जाती है। उबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते। यह चित्र उत्तराखंड राज्य का है। यह एक पहाड़ी इलाका है। यहाँ दूर दूर तक पहाड़ पहाड़ ही पहाड़ दिखाई देते हैं। उबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते। मैदानों या शहरों में रहने वाले बच्चों को भले ही मुश्किल लगे, हम तो भागते हुए पहाड़ी रास्ते पार कर जाते हैं। तो बच्चों, देखा कि कितनी मुश्किलों में भी बच्चे स्कूल जाना पसंद करते हैं। तो आप भी स्कूल अवश्य जाएं। हमें पता है आप भी स्कूल जाना पसंद करते हैं, मगर अभी कोरोना का संक्रमण फैल रहा है तो आपको घर पर ही रहकर पढ़ना है। ऐसे ही ऑनलाइन वीडियो के माध्यम से अच्छे अच्छे पाठ पढ़ना है और अपने मम्मी पापा की देखरेख में अपना होमवर्क भी करना है। तो बच्चों, आज का पाठ आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करो और शेयर करो और अगले वीडियो का इंतज़ार करो। ठीक है, बाय बाय।